ताज महल कलंग के ताबू से तुल्ला की जा रही है राश्ट धरोहर की उद्घाटन से पहले शोड़ था राश्ट पती के निमंतरन की शानदार उद्घाटन के बाद अभला है संसद भवन के आकार को लेकर ये दिविद्रिश्टी आरजेडी पार्टी द्वारक की गई है जिसमें एक तरफ तस्वीर ताबूत की है तो एक तरफ नई संसद भवन की और पूछा गया ये क्या है वही आम आदमी पार्टी ने नई संसद भवन की तुल्ला ताज महल से कर दी आप आदमी पार्टी नेता और दिल्ली सरकार में मंतरी सौरब भार्दवाज ने कहा एक एक शहनशा ने ताज महर में मुम्ताज को दफनाया था और पूरी दुनिया देखने आती है। साथ ही शोशल मीडिया पर भी लोगों ने प्रतिक्रिया दी है। एक ने तो जब आरजेडी ने लिखा कि यह क्या है। तुल्ला की जा रही है। उसी ताबूद में बैठ कर अब आरजेडी बैठेगी। इसका मतलब क्या आरजेडी खुद इस ताबूद में बैठने जाएगी। जो उसने खुद ही कहा है। शुशील कुमार मोदी ने आरजेडी द्वारा नए संसद भवन की तुल्ला ताबू से किये जाने पर जम कर निशाना शादा है। उन्होंने तो ये भी पूछ डाला क्या आरजेडी संसद लोग सभा से स्थीफा देंगे। क्या राजेडी जनता डल ने यह तै कर लिया है कि वे नए संसद भवन का इस्थाई रूप से भाहिशकार करेंगे। क्या वे लोग सभाकी से दिस्तिता से स्तीफा देंगे। ताबूत का चित्र दिखाना इससे जदा आपमान चनक कुछ भी नहीं है। शुशीर मोदी ने आगे कहा राजेड द्वारा ऐसे ट्वीट करना बताता है कि राजेड की मान सिकता क्या है। राजेड हमेशा से ही देश का अपमान करती आई है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि विपक शुनाकरात्मक राजनीती कर रहा है।